हेलो फ्रेंड तो आज बनाने जा रही हूँ कोकोनट से बहुत अच्छी सी मिठाई। तो आप पूरी वीडियो देखते जाएँ। तो सबसे पहले मैं दो बड़ी साइज़ की मैं कोकोनट ली हूँ और उसे मैं फोड़ के और कोकोनट को मैं उसके सेल से अलग कर रही हूँ। तो अब देख सकते हो मैं एक स्टील की ग्लास यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत आसानी से कोकोनट निकल जाती है। अब बस अपने अंदर की ओर थोड़ा सा फोर्स करना है और ऊपर करना है, आराम से निकल जाती है। बहुत आसानी से जब आप नाइफ से निकालो तो उससे क्या होता है, हाथों में लगने का डर बहुत ज़्यादा रहता है। तो सारे कोकोनट मैं निकाल चुकी हूँ। अब ऊपर वाली जो ब्राउन वाली भाग है उसे मैं निकाल रही हूँ। इससे क्या होगा, जब आप मिठाई बनाओगे तो काफ़ी अच्छी दिखेगी और कोई भी चीज़ अच्छी दिखने के बाद खाने का मन तो करता ही है। और आप छिलके के इसके साथ भी बना सकते हो, लेकिन थोड़ी सी वो आपको वाइट वाइट भाग में ग्रेट की हुई में ब्राउन भी नज़र आएगी तो उतनी अच्छी दिखेगी नहीं। अब मैं देख सकते हो बारीक बारीक मैं कट कर रही हूँ कोकोनट को, क्योंकि इसे मैं मिक्सर पोट में मैं ग्रेट करने वाली हूँ। तो इससे क्या होगा कि आपकी ब्लेड जो होती है ना, मिक्सर पोट की ब्लेड ख़राब नहीं होगी बहुत जल्दी। तो इसीलिए जितना हो सके आप छोटे छोटे पीसेस करके आप मिक्सर पोट में डाल के ग्रेट करो तो बहुत आसानी से हो जाती है और आपकी ब्लेड भी ख़राब नहीं होगी। तो सभी को मैं पहले डाल के मैं ग्रेट कर लेती हूँ। अब इधर मैं चूल्हे के ऊपर मैं कढ़ाई को गर्म होने के लिए छोड़ दी थी, उसमें मैं हाफ़ लीटर के बराबर मैं दूध डाल रही हूँ। आप ज़्यादा भी दूध डाल के उसे आधा कर सकते हो। तो इसमें मैं जल्दी बनाने के लिए मैं इसमें एक कटोरी में अंदाज से मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। आप नहीं भी डाल सकते हो, आप ज़्यादा क्वांटिटी में दूध ले सकते हो, उसे आधा आप सुखा के भी बना सकते हो, थोड़ी टाइम ज़्यादा लगेगी। तो सबसे पहले तो मिक्स कर लेना है दूध में ही। अब इसमें मैं शुगर डाल रही हूँ, 200 ग्राम मैं शुगर डाल रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसमें मैं फूड कलर डाल रही हूँ ग्रीन कलर की। आप कोई भी कलर डाल सकते हो या बिना कलर का भी आप बना सकते हो। क्या होता है जो कोकोनट वाइट कलर की होती है ना, इसमें आप कोई भी कलर डालो तो काफ़ी खूबसूरत दिखती है वो मिठाई भी। तो आप येलो कलर की बना सकते हो तो काफ़ी अच्छी दिखती है। अब इसमें मैं ग्रेट की हुई जो कोकोनट है उसे मैं डाल रही हूँ। इसे भी मैं दूध के साथ ही मैं पकाऊंगी।
ऐसे तब तक पकाना है जिस तरह से आप किसी चीज़ के हलवा बनाते हो ना, गाजर के हलवे तो उस तरह से आपको पूरी तरह से कोकोनट को, दूध को पूरी अच्छे से आपको सुखाना है। अब इसमें मैं कुटी हुई कुछ इलायची के दाने में डाल रही हूँ और आपको चलाते रहना है ताकि दूध आपके नीचे बैठ ना जाए। तो देख सकते हो पूरी अच्छी से सूख चुकी है, एकदम हलवे की तरह दिख रही है। तो अभी थोड़ा और भी सुखाना है। जितने अच्छे से आप सुखाओगे उतनी अच्छी आपकी जो मिठाई सेट होगी। तो पूरी अच्छे से सूख चुकी है। तो कोई भी आपके पास जो मोल्ड है उसमें आप डाल सकते हो। तो मेरे पास मोल्ड नहीं थी, ये जो बर्तन है शीशे की उसमें मैं डाल रही हूँ, रेक्टेंगल में है। तो उसमें या आपके पास मोल्ड आपको कोई शेप नहीं डालना है तो आप लड्डू भी बना सकते हो, हाथों में थोड़ी सी घी लगा के आप राउंड शेप दे सकते हो। तो इसमें मैं गरम गरम ही डाल के देख सकते हो, मैं फैला रही हूँ। और एक मैं जो हल्दीराम के जो आते हैं ना कंटेनर आते हैं बॉक्स, उसमें मैं डाल रही हूँ। इसमें भी काफ़ी अच्छी शेप निकलती है, तो इसमें मैं डाल लेती हूँ। और पूरी तरह से ठंडी हो चुकी है तो हाथों में मैं थोड़ा सा घी लगा के अच्छे से मैं दबा के फैला रही हूँ। और फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देख सकते हो अच्छे से हो चुकी है। अब इसे मैं फ्रीज में आधे घंटे के लिए मैं सेट होने के लिए छोड़ दूँगी और जितनी अच्छे से सेट होगी उतनी आसानी से आपकी जो ये शेप कट करके आप निकालोगे तो उतनी आसानी से निकलेगी। तो देख सकते हो मैं पहले तो ये प्लास्टिक वाली जो कंटेनर उससे मैं उस, उसकी वाली जो मिठाई उसे मैं कट कर रही हूँ। तो और एक टेंकल शेप में मैं कट कर रही हूँ, एक बार शेप में। आपको जो भी शेप है उस शेप में कट कर सकते हो।
और ये वाली भी मैं सेम शेप, उसी वाली शेप जैसी मैं कट करूँगी। और मैं कट कर रही हूँ तो बार बार वो नाइफ़ में लग जा रही है मीठे होने की वजह से तो उतनी बार मैं नाइफ़ को वाइप कर रही हूँ। आप स्क्वायर शेप में भी कट कर सकते हो छोटे छोटे पीसेस में। तो ये कट हो चुकी है। अब इसे मैं निकाल लेती हूँ। तो जो प्लास्टिक वाली बॉक्स वाली वो तो बहुत अच्छी से निकल गई, लेकिन ये जो शीशे वाली जो बर्तन है उससे थोड़ा निकालना मुश्किल हो रहा था क्योंकि साइड से पूरी शार्प शेप नहीं थी, थोड़ी सी स्लोप में थी तो इसलिए देख सकते हो पूरी साइड से थोड़ी सी राउंड शेप आ जा रही है। तो और बीच में मैं थोड़ा सा टूटी फ्रूटी डाल रही हूँ अच्छी दिखने के लिए। अब कुछ आलमंड या काजू भी आप डाल सकते हो बीच में। तो ये तैयार हो चुकी है कोकोनट की बार मिठाई। तो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को नेक्स्ट वीडियो को देखा करें और सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर कीजिएगा।